OnePlus wired earphone जैसे कि बहुत लोगों लेटेंसी बिल्गूल भी नहीं चाहिए होता है तो वह wired earphone की तरफ चलते है तो यहां पर आज हम अन्बोक्सिंग करेंगे OnePlus का वायर वाला एरफोन तो बॉक्स को जैसे ही open करेंगे सबसे पहले यहां पर earphone देखने के लिए मिलता है और भी काफी अच्छा है 3.5 mm का earphone jack आपको इसमें देखने के लिए मिलता है और volume को भी आप कम ज्यादा कर सकते है next कर सकते है previous कर सकते है song को pause play कर सकते है और अच्छी quality का microphone आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है plastic build quality है but magnetic है और driver की बात करें 9.2 mm का driver है जो की basically आजकल 12 mm का दे अच्छे से फिटिंग होता है long time up use कर सकते है sound quality आप सुन सकते हैं फिर भी हम आपको बाद में बताऊंगा कैसा लगा है क्योंकि microphone में इसको जच करना शाई नहीं रहेगा sound quality काफी अच्छा है और bass ठीक ठाक है बहुत heavy type का नहीं बोल सकते हैं लेकिन फिर भी bass ठीक है travel बहुत जादा है जिसको चंचनहाट आप बोल सकते हैं और vocal clear है इसका आपको बहुत अच्छे से सुनना है और travel कम करके सुनना है बेर्स जादा करके सुनना है तो आप एक application आता है power amp करके उस application का आप इस्तमाल कर सकते हैं और काफी अच्छा से अपने हिसाब से customize equalizer करके आ आप सुन सकते हैं और यह quality की बात करें तो इस ही microphone से recording हो रहा है तो आपको अंदादा लग रहा होगा कि इस microphone से जैसे आप बात करेंगे तो आपको यहां पर quality कैसा मिलने वाला है wired microphone है इसमें आपको लिटेंसी बिल्कुल भी देखने क्लिए नहीं मिलेगा तो इस एरफोन में ज्यादा कुछ नहीं था लेकिन फिर भी अगर हम प्राइस पन के हिसाब से अगर इसको जज़ करते हैं जैसे कि 700 के हिसाब से तो यह बिल्कुल रियल्मी बड्स टू जो एक एरफोन था ठीक वैसा ही आपको यह भी देखने के लिए मिलेगा रियल्मी बड्स टू यूज किया हुआ है मेरा तो इतना हम जज़ कर सकते हैं कि रियल्मी बड्स टू जो है वो 20 था और यह 19 है जैसे 19-20 का अंतर होता है उसी हिसाब से आप अंदादा लगा सकते है 19 जो है यह वनप्लेस नोट का यह वाला वाइड एरफोन है और 20 जो है रियल्मी बड्स टू का है फिर भी आपको वनप्लस का ब्रांट चाहिए तो आप इसे साथ समय पर्चेश कर सकते हैं अगर आपको पर्चेश करना है तो बाइड लिंक डिस्क्रिप्सिंस में वहां से आप पर्चेश कर सकते हैं